Hello everyone, welcome to TarunIAS Academy, this side Saumya. जी हाँ, सातवीं सेवेंथ तलवार क्लास फ्रिगेट तैयार हो चुकी है INS Tushil के रूप में। चलिए जानकारी ले लेते हैं INS Tushil के बारे में, एसेंशियल फीचर्स क्या हैं और किस तरीके से इसको बनाया गया है। यहाँ पे ये तस्वीर, शानदार तस्वीर tushil लॉन्च करी गई कहाँ पर, कलिंगार्ड में। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेवेंथ तलवार क्लास फ्रिगेट है। और फर्दर अगर बात करें, ये देखिए ये है INS Tushil and it is roaring on the Russia coast. तो चलिए फिलहाल के लिए सबसे पहले uh, तो यहाँ पे जान लेते हैं कि INS Tushil जो है एक तलवार क्लास फ्रिगेट है। फ्रिगेट क्या होता है अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगी। ये बेसिकली indian navy के uh, आप कह सकते हो indian navy की जो है तलवार क्लास फ्रिगेट है। तो चलिए पहले जानते हैं कि आखिरकार फ्रिगेट होता क्या है, ठीक है। देखिए फ्रिगेट जो है एक तरीके की वॉरशिप होती है जिसको डिज़ाइन किया जाता है इस तरीके से कि वो नेवल वेरियस नेवल ऑपरेशंस जो नेवी के द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं उनको लड़ने में सक्षम होती है। साथ ही साथ जो है लार्ज वेसल्स को लेके जा सकती है, पेट्रोलिंग के रूप में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है और फर्दर एनिमी शिप्स को कम्बाट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। एयरक्राफ्ट जो है यहाँ पे लैंड करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सबमरीन्स के फॉर्म में या सबमरीन्स को जो है डिप्लॉय करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये एक तरीके की वर्सेटाइल शिप होती हैं जिनका इस्तेमाल जो है वो बहुत सारे तरीक़ों से किया जा सकता है, चाहे वो पेट्रोलिंग के लिए हो, चाहे वो जो है वेसल के रूप में इस्तेमाल हो, या फिर उस पर एयरक्राफ्ट लैंड करना हो, सबमरीन लैंड करना हो, या फिर एनिमी शिप्स को पेट्रोलिंग के लिए जो है इस्तेमाल करना हो। तो ये होता है बेसिकली फ्रिगेट, ठीक है। तो अब अगर मैं बोलूँ कि INS Tushil जो है ये एक तलवार क्लास फ्रिगेट है, तो I hope अब जो है आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे। indian navy के अंतर्गत जो है ये शामिल हुई है। आपको बता दें ये एक सेवेंथ शिप है तलवार क्लास फ्रिगेट की, और साथ ही साथ जो है first of the third batch of the class frigate, ठीक है। अब ये बिल्ड किसके द्वारा की गई है, तो ये बिल्ड की गई है आपकी यांतर शिपयार्ड के द्वारा, या और कहाँ पर बिल्ड की गई है, तो कलिंगार्ड रशिया में जो है इसको बिल्ड किया गया है, ठीक है। और further the ship was commissioned into the Indian Navy ninth December 2024, यानी कि कल जो है फाइनली इसको कमीशन कर लिया गया है indian navy में, और इस शिप को जो है असाइन कर दिया गया है वेस्टर्न फ्लीट के ऊपर, ठीक है। तो ये इसके इंपॉर्टेंट बातें थी। Then further अब हम चर्चा करेंगे Sanskrit word for the protector shield. तो इसका नाम जो है it is a Sanskrit Sanskrit word अगर बात करें, tushil का मतलब होता है अ प्रोटेक्टर शील्ड, ठीक है, जो प्रोटेक्ट करे। Then order किया गया था 29 अक्टूबर 2018 और बनके जो है अब ये सामने आ गई है। फाइनली uh, इसको कमीशन भी कर दिया गया है, इसको लॉन्च कर दिया गया था 28 अक्टूबर 2021 में, ठीक है। इसके और इसका मोटो क्या है, तो मोटो है निर्भय अब अवधेय और बलशील, यानी कि फियरलेस, इमडोमिनेबल एंड रिसोल्यूट, ठीक है। देन फर्दर बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो फीचर्स क्या है INS Tushil के, चलिए उसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले तो ये एक multi role stealth guided missile frigate है और ये लेटेस्ट जो है अभी हाल फिलहाल में आप कह सकते हो कि अपग्रेडेड क्रिवाक थ्री क्लास फ्रिगेट है। ये एक पार्ट है रशिया का प्रोजेक्ट, जो कि रशिया के design project that is one one three five point six. अब indian navy में ऑलरेडी इसको कमीशन किया जा चुका है सातवीं तलवार फ्रिगेट में, और साथ ही साथ three tag class follow on में, and it is build at the Russian shipyard. और कहाँ पर, तो ध्यान रखिएगा कलिंगार्ड, कलिंगार्ड में। तो INS Tushil, सबसे पहले तो बता दूं कि इसमें दो अपग्रेडेड फ्रिगार्ड्स हैं अंडर द कॉन्ट्रैक्ट जो कि साइन किया गया है Indian government, basically Indian navy और रशियन डिफेंस इंडस्ट्री के द्वारा। इस शिप का नाम tushil का मतलब ही है प्रोटेक्टर शील्ड, यानी कि जो एक तरीके से प्रोटेक्ट करेगा, ठीक है। और इसका, इसका जो कंसेप्ट है वो क्या है, अविद्य कवाचनम, overall reflecting the navy commitment to safeguard the Indians maritime, कि भाई नेवी जो है वो कुल मिला के इंडियन मेरीन टाइम बॉर्डर को, जो हमारा इतना लंबा इंडियन मेरीन टाइम बॉर्डर है उसको प्रोटेक्ट करेगा। लगभग 125 मीटर, ठीक है, इसकी लेंथ है। अगर, अगर फर्दर डिटेल्स के बारे में चर्चा करें तो 125 किलोमीटर, एक सॉरी किलोमीटर नहीं मीटर, सो 125 मीटर जो है ये शिप लंबी है। साथ ही साथ अगर वेट की बात करें तो 3090 टन जो है इसका वजन है। साथ ही साथ इसमें इक्विप्ड किया गया है एडवांस स्टेल्थ फीचर्स, ठीक है, जो कि फर्दर इसको less detectable by the enemy radar and more, more stable in the various sea condition. तो बहुत हद तक जो है ये एक तरीके से रडार के अंदर, अंदर जो है ये नहीं आएगा, बच जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें, इसमें एडवांस एंटी रडार ऑपरेशंस को फिट किया गया है। साथ ही साथ इसको बनाया इस तरीके से गया है कि समुद्र में कितना भी आंधी तूफान आए उस वक्त भी ये शिप जो है वो स्टेबलाइज ही रहेगा। अब इस शिप में फर्दर इनकॉर्पोरेट किया गया है 26% इंडिजिनस टेक्नोलॉजी, यानी कि 26% इंडिजिनसली भारत मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा इसको बनाया गया है। वहीं 33% सिस्टम्स डेवलप किया गया है इंडियन मैन्युफैक्चरर के द्वारा। तो अगर ये बोला जाए कि इसको रशिया ने ओवरऑल बनाया 100%, तो नहीं, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि 33% यानी कि एक तिहाई जो डेवलपमेंट है, जो, जो टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट है, ओवरऑल मैन्युफैक्चरिंग में डेवलपमेंट है, वो इंडियन मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा किया गया है। इस शिप को असाइन किया गया वेस्टर्न फ्लीट पे, ठीक है, and in the western naval command joining the sword arm of the Indian navy. तो फाइनली इसका कमीशन किया जा चुका है और बिल्कुल तैयार है। एक और आप कह सकते हो हमारे डिफेंस में, हमारे मेरीन टाइम सिक्योरिटी में चार चाँद लगाने के लिए, हमारे मेरीन टाइम सिक्योरिटी को बूस्ट करने के लिए जो है ये शिप एकदम तैयार है। देखिए क्यों ज़रूरत है इस तरीके के न्यू शिप्स की, न्यू एडवांसमेंट्स की। तो देखिए भारत की जो लोकेशन है अगर हम देखें तो जहाँ एक तरफ पाकिस्तान है वहीं दूसरी तरफ चाइना है और दोनों ही जो है एनिमी कंट्रीज़ हैं, यानी कि आए दिन जो है इस फिराक में रहती है कि कब जो है हमला किया जाए। और इसीलिए जो कंडीशंस हैं, ओवरऑल जियोपॉलिटिकल कंडीशंस है, उसको मद्देनज़र रखते हुए हमें अपनी सिक्योरिटीज़ को, हमें अपनी डिफेंस कैपेबिलिटीज़ को इंक्रीज़ करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। और बहुत हद तक मेरीन टाइम सिक्योरिटी में इंक्रीज़ हो चुका है INS Tushil के वजह से। तो एक बहुत सक्सेसफुल जो है ये फ्रिगेट माना जा रहा है और माना जा रहा है कि प्रोटेक्ट करेगा हमारे बॉर्डरिंग जो मेरीन टाइम है उनको। तो ये हैं कुछ फीचर्स और ओवरऑल डिप्लॉयमेंट एंड साथ ही साथ एसेंशियल मोटो, एसेंशियल यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कुछ तस्वीरें INS Tushil की, बेहद खूबसूरत, बिल्कुल सफ़ेद रंग जो है यहाँ पे सफ़ेद रंग का जो है ये पूरा बना हुआ है। और यहाँ पे ये तस्वीर फाइनली जब इसको कमीशनड किया गया तो ये वो तस्वीर है जब INS Tushil को कमीशनड किया गया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बनके बिल्कुल तैयार कलिंगाट कोस्ट पर, और ये है भारत की शान INS Tushil. तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं एंड, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much, have a nice day, bye bye, take care, good luck and God bless you.